नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। डॉक्टरों की भी बोलती बंद हो गई इस उपाय को देखकर। इसे बालों पर लगाने से आपके सफेद बाल काले हो जाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। अगर आप 20 या 30 वर्ष के हैं और आपके बाल अभी से पकने लगे हैं तो आपको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। अगर आपने समय रहते कोई कदम नहीं उठाया तो आपके सारे बाल जल्द ही सफेद हो जाएंगे और आप समय से पहले ही बूढ़े दिखने लगेंगे। ऐसे में बाल पकने का एक आसान और सरल घरेलू उपाय है जो आपको जरूर आजमाना चाहिए। तो चलिए आपको बताते हैं एक आसान सा प्राकृतिक नुस्खा जो आपके सफेद होते बालों को काला बना देगा। नारियल के तेल से रोकें बालों का पकना। आप जानते होंगे कि नारियल का तेल बालों के लिए बहुत अधिक लाभदायक होता है। यह आपके बालों को चमकदार, मजबूत और काला बनाता है, और वह भी प्राकृतिक रूप से। यह आसानी से आपके सिर की त्वचा में शामिल हो जाता है और बालों को अंदर से पोषण देता है। लेकिन हम यहाँ बालों के असमय सफेद होने की समस्या के बारे में बात कर रहे हैं। इसके लिए यह रहा एक सरल सा आसान घरेलू उपाय। नारियल के तेल से एक आसान सा हेयर टॉनिक बनाएं। हो सके तो शुद्ध नारियल तेल ले लें। अगर आपको समझ नहीं आता कि कैसे, तो बस दुकान में जाएं और खाने में इस्तेमाल किए जाने वाला नारियल का तेल मांगें। यह ज़्यादातर शुद्ध होता है क्योंकि यह खाने के लिए उपयोग होता है। करी पत्तों से हेयर टॉनिक बनाएं। लगभग 2 कप नारियल तेल ले लें और उसमें 30 करी पत्ते डालें। कोशिश करें कि जो करी पत्ते हों वो ताज़ा हों। अगर आपके पास ताज़ा पत्ते न हों तो आप बाजार से मिलने वाला इसका पाउडर भी उपयोग कर सकते हैं। इसके पाउडर के लिए हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, आप वहां से उसको बाय कर सकते हैं। करी पत्ता वैसे भी आपके लिए अच्छा होता है क्योंकि इसमें आयरन होता है। करी पत्ते को नारियल तेल में डालने के बाद इसे गैस पर चढ़ाकर उबाल लें। उबलने के बाद तब तक हल्की आंच पर पकाएं जब तक यह काला नहीं हो जाता। इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। गैस बंद कर दें जब यह काला पड़ जाए और इसे ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद इसे एक बोतल में डालकर रख लें।
रात को सोने से पहले इस तेल से अपनी उंगलियों का इस्तेमाल करके धीरे-धीरे मालिश करें। जितनी देर हो सके मालिश करें। लगभग 15 मिनट का समय इस मालिश के लिए सही है। इसके बाद धीरे-धीरे कंघी का इस्तेमाल करके बालों को झाड़ लें। सोने से पहले तकिए पर एक कपड़ा या कागज रखना ना भूलें, क्योंकि इससे इस तेल से आपके बिस्तर पर दाग नहीं पड़ेंगे। एक शैम्पू की मदद से सुबह अपने बालों को धो लें। हो सके तो घर पर बनाया हुआ रीठा, आंवला, सीकाकाई का शैम्पू प्रयोग करें। इस हेयर टॉनिक का इस्तेमाल रोज कम से कम 3 महीनों तक करें और आपके बाल सफेद होना बंद हो जाएंगे। जो घर पर बनाया शैम्पू है उसका लिंक भी हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। याद रखें कि इस टॉनिक के साथ आप अपने खान-पान का भी विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, अगर आप इस उपाय को अपनाते हैं तो आपके सफेद बाल काले होने शुरू हो जाएंगे और कुछ ही दिनों में आपके सफेद बालों की समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ-साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।